अलो दोस्तों चलिए तो यहां पर हम advanced account स्टार्ट करने जा रहे है आपके accounting standards को यहां पर simply बहुत सारे एस आपके accounting standard यहां पर add करे गए हैं ठीक है हम start करते हैं एक के बाद एक हम start कर देंगे और complete कर देंगे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इस वीडियो के lecture के अंदर ठीक है इस video lecture के अंदर आपको AS1 complete करना है और आईए मेरे साथ, यहाँ पर हम क्या करेंगे सर, सबसे पहले हम यहाँ पर बता दे आपको, कि हम इस AS job lecture हमारे चल रहे हैं, इस AS lecture के अंदर हम सबसे पहले concept को cover करेंगे, ठीक है, concept को cover करेंगे, यहाँ पर, अगर मैं आपको बताओ, तो स सबसे पहले हम यहाँ पे concept को cover करेंगे ठीक है इसके बाद हम यहाँ पे इससे related illustration जो आपके ICA module में ही given है उसे complete करेंगे ठीक है इसके बाद यहाँ पे कुछ एकाद दो question जो है extra मैंने add कर रहे हैं ठीक है extra question है मेरे पास वो extra question भी मैं कराऊंगा आपको इसके बाद यहाँ पे ICA module में आपको practical question given है वो practical question हम complete करेंगे तो insert हम कहें कि यहाँ पे आपका पूरे का पूरा यह जो chapter है वो completely complete होगा मतलब कि इस video lecture के complete होने पे आपके question practice concept वागिर सारी चीज़े आपके जो है cover हो जाएगी ठीक है तो simply आपको क्या करना है आपको simply यहाँ पे down करते रहना है देखते रहना है और आपके इस video lecture के साथ ही साथ आपका AS1 पूरे का पूरा complete हो जाएगा ठीक है with question practice okay चलिए तो अब हम यहाँ पे start करते है अपना AS1 accounting standard 1 जिसका नाम है disclosure ठीक है disclosure of accounting standard ठीक है तो यहाँ पे पूरे का पूरा नाम आपको यहाँ पे दे रखा है कि disclosure of accounting policies या फिर standards ठीक है चलिए तो यहाँ पे कुछ चीज़े मैंने ओल्रेडी हाइलाइट करके रखिए इसे अच्छे से पढ़ना है और बागी सारी चीज़े mcq point of view से आप रीट कर सकते हैं कोई दिकत वाली बार नहीं है ठीक है तो यहाँ पे कहता है यह आपका highlight रह गया यह पर यह कहता है कि accounting policy जो है इस अनवडेबल फोर दी टू रीजन दो ऐसे रीजन है जिसकी वजह से accounting policy को हम आवड नहीं कर सकते ठीक है सबसे पहला तो कहता है कि जो accounting standards है हमारा accounting standards जो है हमारा accounting standards में अगर बात कर रहे तो accounting standards जो है वो cover नहीं करता all possible areas of enterprise enterprise के हर एक possible areas को cover करना यह तो like impossible ही है ठीक है और वही चीज़ यहां पर कहता है कि accounting standard हमें provision बताता है accounting standard हमें treatment बताता है लेकिन ये compulsory नहीं है ये आपका ज़रूरी नहीं है कि हर एक enterprise का हर एक possible areas जो है वो accounting standard cover करें ठीक है ये ज़रूरी नहीं है because हमारे पास में जब आप SM पड़ते हैं तो वहाँ पे भी सीधी सी बात है हमें बताता है कि sir basically environment ही बहुत ज़्यादा complex है ठीक है और ये सारे environments को यहाँ पे possibly cover करना तरीके से impossible बात हो सकती है तो accounting standard cannot and do not cover all possible areas of enterprise ठीक है अर कहता है कि दूसरा यहाँ पे कहता है enterprise is a freedom of adapting accounting policy accounting policy आपको enterprise को जो चाहे जैसे चाहे आप adopt कर सकते हैं इसका मतलब कहीं न कहीं यह कहता है कि sir accounting standard different different बहुत सारी policies आपको option देता है जिसमें से आपको जो लगे enterprise को जो लगे वो adopt कर सकते हैं ठीक है उनके environment के साबसे उनकी size के साबसे उनकी possibility के साबसे वो जैसा चाहे वैसी policy apply कर सकते है multiple policy के बारे में accounting standard आपको बताता है ठीक है इसके बाद यहाँ पे कहता है second since enterprise operate in diverse situation it is impossible to develop a single set of policies applicable to enterprise सबसे पहला तो यह कहा सबसे पहले में दो point कहा है सबसे पहले तो accounting policy first में first reason में कहता है कि accounting policy जो है वो हर एक possible areas जो है वो consider नहीं कर पाता और इसके कारण enterprise को यहाँ पे freedom है कि वो adopt कर सकते है any policy ठीक है any accounting policy वो यहाँ पे adopt कर सकते है लेकिन proper policy आपको adopt करनी है right word क्या लुख़ा है reasonable accounting policy ठीक है reasonable accounting policy आपको जो है adopt करनी है पहला reason था second कहता है कि enterprise जो है वो operate करता है बहुत diverse situation मैंने अभी अभी आपको जिक्र किया कि SM के अंदर आपको पढ़ने को मिलता है कि यहाँ पे complex situation बहुत ज़्यादा होती है ठीक है और इसी के कारण यहाँ पे कहता है कि it is impossible to develop a single set of accounting policy एक accounting policy हर एक enterprise के लिए apply होगी ऐसा करना तो बहुत ज़्यादा impossible हो जाएगा क्योंकि हर एक enterprise अपने तरीके से different होता है ठीक है उनकी product के इसाफ से उनकी size के इसाफ से उनकी calculation के इसाफ से सब कुछ different होता है तो कही न कही हम यहाँ पे यह कहे कि एक single set of policy इसी बना दिया जाए तो it is like impossible ठीक है impossible task आपका रहेगा इसलिए यहाँ पे multiple policies आपको offer की जाती है enterprise को जो इनके इसाफ से सही रखे वो apply कर सकते हैं ठीक है यह आपका एक main point था mcq point of you से पुछा जा सकता है इसलिए आप इस पे consider करेंगे इसके बाद यहाँ पे next point जो की mcq point of you से important हो सकता है कहता है qualitative characteristic और आपके पास में comparability of financial statement therefore suffered due to diversity of accounting policy कहता है कि आपके पास में accounting policy का यहाँ main मक्सद क्या होता है एक तरीके से financial statement को comparable करना ठीक है मनलब कि financial statement को proper presentation देना यही accounting policy का काम होता है हाला कि different different accounting policy होती है लेकिन different enterprise different accounting policy जो है apply कर सकता है कोई दिक्कत नहीं लेकिन यह accounting policy ultimately इतनी proper रहती है कि वो हर एक financial statement को यहाँ पे comparable बना सकते hacker ठीक है और यहाँ पे जो चीज में आपको already बता ही वही चीज वापस से repeat हो रही है कि uniformality is impossible कि आप यह कहे कि हर एक के लिए का आपके जो है policy जो है वो सहीम रही तो यह थोड़ा सा impossible रहेगा क्योंकि हर एक चीज अपने अपने तरीके से हो सकती है तो यहाँ पे enterprise को यहाँ पे option है कि वो अपने तरीके से accounting policy को adopt कर सकते है और अपनी accounting policy होती है तो obviously यहाँ पे uniformality जो है वो आपको impossible लगेगी ठीक है अच्छा इसके बाद यहाँ पे कहता है accounting policy जो है permit करता है more than one alternative in many case ठीक है आप यहाँ पे दिक्कत वाली बात नहीं है यह accounting standard खुद आपको permit करता है AS1 require enterprise to disclose significant accounting policy अब यहाँ पे दिक्कत वाली बात यह है कि accounting policy ने क्या कहा सर आप अपने तरीके से accounting policy adopt कर सकते है ठीक है अब यहाँ पे दिक्कत यह है कि AS1 क्या कहता है कि अगर आप accounting policy में changes लाते है accounting policy को change करते है कर सकते है कोई दिक्कत ने अभी अभी कहा कि आप one or many ठीक है more than one आप accounting standard message जो policies है वो आप adopt कर सकते है कोई दिक्कत ने अभी अभी यहाँ पे कहा लेकिन AS1 यह कहता है कि आप करिये दिखाना पड़ेगा और इसलिए इसका नाम है AS1 is equal to disclosure of accounting policies मतलब कि अगर अगर policies में कोई changes हुए ठीक है तो उसका disclosure करना जरूरी रहेगा ठीक है अब यहाँ पे यह चीज़ आप simply मैंने आपको बता दिया है यह आप simply एक बार read करेंगे वही चीज़ है repeated ठीक है detail में आपको लिखा गया है अच्छा अब यहाँ पे 1.2 पे आईए point number 1.2 fundamental of accounting assumptions यह बहुत ज्यादा important है इस पे practical questions आपके आथे उपर जो मैंने आपको बताया उपर जो मैंने बताया इस पे MCQs आपके बनते है ठीक है तो MCQs बनते है तो आप एक बार इसे read कल लेंगे अब यहाँ पे जो बताने जा रहा हूँ यह fundamental accounting assumption direct आपके practical questions इस पे बनते है अब fundamental accounting assumption जो है जब हम बात करें fundamental accounting assumption की तो तीन तरीके की fundamental accounting assumption रहती है ठीक है going current consistency और accrual सबसे पहले इसका मतलब समझते और इसके बाद हम इसके बारे में थोड़ा बहुत detail समझते सबसे पहले going current अब यहाँ पे दीखे अगर कोई enterprise यहाँ पे start हो रही है तो यह fundamental accounting assumption है fundamental accounting assumption का मतलब यह बताना नहीं पड़ता यह already assume कर लिया जाता है ठीक है going current, consistency और accrual यह तीन चीज़े already assume कर लिया जाती है कि अगर कोई enterprise start हो रही है तो वो going current पे है consistency पे है और accrual basis पे है वो assume कर लिया जाता है यह बताने की ज़रूरत नहीं होती ठीक है इसलिए कहा जाता है यह fundamental accounting assumption है अब अगँ करन का मतलब क्या होता है going current का मतलब होता है कि अगर आज यहां पे enterprise कोई start हो रही है ठीक है अगर कोई enterprise start हो रही है ठीक है तो हम यहां पे assume करते है it is assumed debt assume हो assumption है क्या assumption है यह assume किया जाता है कि यह long time के लिए चलने वाली है मतलब कि enterprise आज start करी है तो इस इस एजिम डेट एंटरप्राइज जो है वह लोंग टाइम के लिए अपना business चलाएगी ठीक है यह आपका एक main assumption रहता है going current ओके तो यहां पर वही चीज़ है कि future तक आप चलाएंगे अपनी business को ठीक है मतलब कि अपने operations को continue करेंगे for the future इसके बाद यहां पे कहता है consistency consistency का मतलब यहां पे बड़े द्यान से समझेगा वैसे तो अभी अभी हमने पढ़ा कि sir accounting standard जो है वह हमें permit करता है कि अगर आपको एक policy पसंद नहीं आई दूसरी policy आप adopt कर सकते है मतलब कि multiple options है policy जो आपको ठीक लगे वो option opt कर सकते है लेकिन यहां पे consistency यह कहती है कि assume कि आजाता है कि जो भी आप जब enterprise start करेंगे आपके पास multiple policy होगी accounting policy for example आप जो है stock का valuation करना चाहते है तो stock का valuation के लिए आपके पास multiple policy है सबसे पहले example ले लेते सर फीफो है दूसरी भी policy है सर लिफो है ठीक है weighted average है ठीक है तीन चात तरीके की policies है आपके पास में जिसमें से आप कोई भी policy ंब्थो कर सकते हैं आपके पास में option है आपको ठीक लगे ठीक है लेकिन consistency यह कहता है कि इन तीनों में से for example यह तीन ही policy है वैसे पहसार ही होती है लेकिन तीन policy है आमने मान लिए ठीक है यह 3 में से आपने कोई adopt कर लिया मान लिज़ आपने weighted average opt कर लिया अब consistency यह कहते हैं कि weighted average opt करने के बाद फिर उसे change नहीं करना मतलब कि weighted average opt क कर लिया weighted average से आप continuously यह calculation कर लिया और फिर आपको लगा कि नहीं नहीं मुझे तो FIFO में جाना है मुझे तो लीफों में जाना है तो ये आप नहीं करेंगे consistency होनी चाहिए मतलब कि एक बार आपने policy adopt कल ली तो फिर उस पे ही चलते रहो क्योंकि अगर आप बार-बार change करेंगे तो सिधी सी बात है इसका effect financial statement पे होगा और financial statement true and fair नहीं बनेंगे audit आपका कहता है audit आप पढ़ते है कि financial statement आपके true and fair होने चाहिए अगर accounting policy ही change करते रहेंगे तो true and fair view कैसे मिलेगा ठीक है तो यहाँ पे यही चीज़ कहता है कि consistent रही है एक बार आपने select कर लिए हाँ multiple option है कोई दिक्कत नहीं लेकिन एक बार select करने के बार फिर उस पे ही रही है पर हाला कि यहाँ पे कहा गया है कि सर तीन ऐसे point है जहां पे आप accounting policy को change कर पाएंगे कोई दिक्कत नहीं है ठीक है तीन ऐसे point बाकि आप जो है इसे change नहीं कर सकते यह तीन के अलावा कोई case है तो आप accounting policy को change नहीं कर सकते मतलब कि पहले तो आपको option रहता है कि कोई भी opt कर ये लेकिन एक बार opt कर लिया फिर आप change नहीं करेंगे लेकिन ऐसे तीन इसके exception है आप कह सकते है कि उस case में आप जो है इसको change कर सकते है सबसे पहला कहता है कि by state you अगर low आपको खुद कह रहा है मतलब कि low के दौर आपको कहा गया है कि आपको as per low आपको जो है यहाँ पे accounting policy को change करना पड़ेगा तो फिर आप करेंगे कोई दिकत नहीं है ये allowable है इसे चेंज करेंगे तो फिर करना ही पड़ेगा ठीक है तो फिर करेंगे चलेगा लेकिन तीसरा कहता है कि आपके पास में for more appropriate presentation लेकिन आपको ऐसा लग रहा है ना ही statute ने मतलब कि ना ही low ने कहा वो ना ही accounting standard ने कहा लेकिन enterprise को ऐसा लग रहा है कि weighted में से अगर फीफो में चले जाए तो हमारी presentation और ज्यादा appropriate होगी मतलब कि user को और ज्यादा ये benefit देगी मतलब कि उनको ज्यादा true and fair view दे सकती है अगर ऐसा है तो आप change कर सकते तो तीन कारण याद रखेगा direct आपका theory question पूछा जाता है तो तीन कारण तीन ऐसे reason है जहाँ पे accounting policy को change किया जा सकता है इन तीन reason के अलावा कोई भी reason हो आप यहाँ पे accounting policy को change नहीं कर सकते एक बार opt कर लिया बस opt कर लिया फिर consistency रखो लेकिन तीन ऐसे reason है सबसे पहला तो low आपको कहता है statue second कहता है कि accounting standard आपको कह रहा है कि भाई change करिए तो accounting standard करे है कह रहा है तो करना पड़ेगा और third आपको खुद को लग रहा है कि अगर हम policy को change करें तो वो more appropriate presentation देगा तो फिर आप change कर सकते हैं ठीक है अच्छा इसके बाद third कहता है अक्रूल बेजिस बहुत बच्पन से आप पड़के आते कि अक्रूल बेजिस का मतलब होता है आपके पास में अगर कोई चीज है जो आपको receive होने वाली है ठीक है अभी तक receive नहीं होई लेकिन यहाँ पे confirm है कि आपको receive होने वाली है तो इसे यहाँ पे लिख दीजे मतलब कि case basis नहीं आप यहाँ पे कहिए whether or not case or case equivalent is receive or paid मतलब कि कोई चीज आप pay कर रहे है मान लीजे ठीक है बस आप pay करने ही जा रहे है अभी pay नहीं होई लेकिन exam से pay होने ही वाला है यह confirm है ठीक है यह payment होने ही वाला है confirm हो चुका है तो उसे record कर दीजे ठीक है यहाँ पे वही चीज कहता है कि आप जो है case basis पे नहीं कोई loss होने वाला है for example loss होने वाला है confirm हो चुका है तो उसे record अभी कर दीजे loss होगा तब देखा जाएगा then case basis ठीक है case basis में क्या होता है सिर्फ case receive और pay हुआ तभी record करेंगे लेकिन actual basis में क्या होता है कि अगर इसकी sign भी है मतलब कि ये confirm हो चुका है तो हम record कर सकते हैं ठीक है और actual basis को more logical बता दिया गया है सिर्द इसी बात है कोई loss होने ही वाला है confirm हो चुका है तो फिर record कर देना वो बहतर रहेगा ठीक है तो ये चीज़ important बन जाती है आपके लिए तो ये चीज़ आपके पास में complete अब मैंने आपको बताए इन सब के मतलब क्या होता है going current का मतलब क्या होता है consistency और accrual इसे एक बार आप read करेंगे आपको समझा जाएगा ठीक है वैसे मैंने आपको बता दिया है बस यहाँ पर simply आपको एक बार read करना है क्योंकि MCQ point office से भी important बन सकता है ठीक है तो going current, consistency और accrual basis का मतलब हमने समझ लिया ये तीन fundamental accounting assumption है अब यहाँ पर दिक्कत या आती है कि सर हमें ये समझ नहीं आए कि चलिए ये तो ठीक है आपने समझाया लेकिन इसे समझाया क्यों क्योंकि इसके बाद हमारे दूसरा box ये पढ़ना है इसके लिए हमने इसका मतलब आपको समझा दिया कहता है कि वैसे तो मैंने आपको starting में ही कहा कि सर accounting assumption ये वो assumption है जिसे assume किया जाता है जिसे बताना नहीं पड़ता enterprise टार्ट हुआ मतलब कि इसे assume ही कर लिया गया है ठीक है कहीं पे भी बताना नहीं होता कि हम ये accounting assumption follow कर रहे हैं ठीक है ये बताना नहीं होता ये आपका assumption रहता है कि accounting यह जो assumption है तीन तरीके की यह follow हो ही रही है ठीक है यह assume कर लिया जाता है तो यहाँ पर वह ही कहता है कि अगर fundamental accounting policy यह जो assumption है वो if follow ठीक है आप इसे follow कर रहे हैं तो इसे disclose करने की जरुवत नहीं for example मैं accrual basis पर ही अपने accounts बनाता हूँ going current मेरा reason है और consistency ही मैं रखता हूँ ठीक है मतलब कि तीनों assumption को मैं follow कर ही रहा हूँ तो कोई disclosure देना नहीं है कोई disclosure देना नहीं है मतलब कि यह assumptions है आप समझ यह चीज़ को कि यह accounting assumption है यह implied assumption है कि अगर आप इसे follow कर ही रहे तो वैसे ही इस disclosure की जरूवत नहीं है अगर enterprise start होती है तो इसे मान लिए जाता ही कि तीन assumption आप follow कर ही रहे इसके लिए आपको बताने की जरूवत नहीं कि मैं यहाँ प체 follow कर रहा हूँ यह तीन के यह वर्ड ही क्या है assumption तो यहां पर कहता है कि अगर Fundamental accounting assumption आप follow कर रहे हैं तो बताने की कोई जरुवत नहीं क्योंकि यह मान लिया गया है लेकिन अगर आप इन assumption में से कोई भी assumption को follow नहीं कर रहे हैं if not follow तो आप दिक्कत हो गई क्यों दिक्कत हो गई कि enterprise जब भी start हो जाती है यह assume कर लिया जाता है कि यह तीन policy आप follow कर रहे है ठीक है अब अगर यह फोलो नहीं कर रहे है तो तो दिक्कत हो जाएगी क्योंकि एजम्शन तो यह कहता है कि हमने एजूम कर लिया है कि आप तीनों फोलो कर रहे हैं अगर एंटरप्राइज यह एजम्शन को फोलो नहीं कर रहा है तो उसे स्पैसिफिकली बताना प accounting standard क्या कहता है कि enterprise start हो गया हमने assume कर लिया कि यह तीन policy आप जो है तीन assumption जो है वह चलते रहेंगे ठीक है इसके इसाब से ही चलेंगे अब अगर इसके इसाब से नहीं चल रहे तो आपको यहां पे disclose देना पड़ेगा चल रहे तो तो कोई दिक्कती नहीं no required disclosure लेकिन नहीं चल रहे तो disclosure देना पड़ेगा ठीक है तो assumption follow नहीं कर रहे तो disclosure देना पड़ेगा इस पर practical question आपको देखने को मिलेगा हमने रखा है हम देखेंगे ठीक है इसके बाद यहां पर accounting policy तो accounting policy सर आप कह रहे है कि changes accounting policy का मतलब तो यहां पर दो example आपको दिगीवन है इन दो example से आपको समझा जाए कि बहुत ज्यादा simple है कहता है कि आपके पास में कहता है कि आपके पास में अगर inventory की बात करें जो मैंने अभी अभी example आपको दिया कि अगर हमारे पास inventory की बात करें तो उसका valuation का तरीका बहुत सारा होता है फीफो होता है लिफो होता है वेटेड होता है ठीक है अगर आप before follow कर रहे हैं और waited में जाना चाहते हैं वो तीन reason x y z ठीक है तीन reason statue कह रहा है या फिर आपके पास में जो मैंने कहा था statue मतलब कि as per low या फिर accounting standard कह था या फिर आपको खुद को लग रहा है कि more appropriate आपके पास में presentation बनेगा और इसके कारण अगर आप policy change करते हैं तो इसका disclosure आपको compulsory देना पड़ेगा accounting policy change होने पे इसका disclosure compulsory देना पड़ेगा ठीक है accounting policy change होने पे इसका disclosure compulsory देना पड़ेगा इसका दूसरे example भी दे रहा है for example हम case flow statement बना रहे तो उसमें आपको पता ही है कि दो method होती है direct method और indirect method तो इसमें से कोई एक follow करते है और फिर आपको लगता है कि नहीं नहीं हमें दूसरी method पर जाना है मतलब कि यह change in accounting policy है तो इसका भी disclosure आपको देना पड़ेगा ठीक है in short मैं कहूu accounting policy आप change करते है इसका disclosure देना ही पड़ेगा ठीक है assumption नहीं follow करते है तो उसका भी disclosure देना ही पड़ेगा ठीक है चलिए इसके बाद यहाँ पे आजाईए इसके बाद यहाँ पे यहाँ पे एक point है जो मैं AS2 में basically वो AS2 का point है लेकिन यहाँ पे आता है इसलिए मैं यहाँ पे बता दू कि sir AS2 यह कहता है AS2 में हम पड़ेंगे कोई दिकत वाली बात नहीं है लेकिन AS2 क्या कहता है sir inventory की valuation करते हैं हम जब ठीक है valuation करते हैं inventory की तो valuation की inventory करते हैं तो इसमें दो चीज़े होती है एक हता है हमारा cost और एक होता है हमारा NRV, sir NRV का मतलब NRV का मतलब होता है यहाँ पे दूसरा होता है NRV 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 का मतलब जिसकी market में value है, ठीक है, inventory की market में value कितनी है और cost की value कितनी है ठीक है फॉर एक इंवेंटरी की वैल्यू है 100 रूपे कोश्ट और एनर्वी है 200 वैल्यूएशन रूल ये कहता है चाहे कोई भी पॉलिय से आप फोलो कर रहे है वेटेट फीफो ठीक है लेकिन आप किस पे दिखाएंगे कहता है कि वेटेट फीफो के इसापस आपने कैलकुलेशन करा पूरे का पूरा कैलकुलेशन आ गया ठीक है कोश्ट निकल के आ गई आपकी इसके बाद कोश्ट को एनर्वी से कंपेर करिए और इन दोनों में से जो लोवर होगा वही कंसिड किया जाएगा यह रूल कहता है सबसे पहले तो आप कोश्ट निकल यह कोश्ट के लिए आपके पास में अकाउंटिंग पॉलिसी है सर कौन कौन सी सर वीफो है वेटेड है ठीक है लिफो है यह सारी चीज़े है तो इससे आप कोश्ट निकालेंगे और फिर उसे एनर्वी स और इस लोगर उसे हम कंसिडर करेंगे तो यह चीज़ यहाँ पर पढ़के रख दीजिए आपके पास इसके बाद यहाँ पर आ जाएए नेक्स्ट पॉइंट पे हां अकाउंटिंग पॉलिसी में काफी सारी पॉलिसी है सबसे पहला आता है प्रूडंस प्रूडंस क्या कह देगी फोर एक्जमपल कोई लाइबलीटी आपके पास में ठीक है लाइबलीटी है तो उसके डिलेटेट अप प्रोविजन बनाते फोर एक्जमपल बैडड़ तो बैडड़ का यह प्रोविजन जो बनाना वही है एक तरीके से प्रूडंस कि जो फ्यूचर में हमें लगत इसके बाद यहाँ पे सेकेंड कंता सब्सटाण्स इवजड़ फॉबस्टंस इवजदा यूसल सै कि रियलीटी और लिगालीटी आपके यहाँ पर यह कहता है सब्सका एक्जमपल भी आप यहाँ पर लिग सकते एक्जामपल substance or form का example है higher purchase case higher purchase case higher purchase का case यहाँ पे इसका example हो सकता है कहता है कि यहाँ पे substance or form का मतलब होता है कि यहाँ पे reality देखी जाएगी basically reality का मतलब क्या होता है सर यहाँ पे कैसे है तो higher purchase का example से आपको बिल्कुल समझा जाएगा कहता है कि आपके पास अगर higher purchase का case देखे तो क्या होता है एक person होता है ठीक है जिसे हम कहते है vendor जो अपने stock को sale करता है ठीक है stock हो सकता है कोई transport vehicle हो सकता है ठीक है वो दूसरे person को sale करता है और on the installment basis ठीक है installment basis मतलब कि यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे जो sale हो रहा है ठीक है sale हो रहा है वो जो भी asset है वो सामने वाले को दे दिया जाता है और सामने वाला उसे use करता है और time to time इसका installment पे करता है कही न कहीं आप देखिए तो यहाँ पे example वही यहाँ पे मैं आपको दिखाता चलाओ यह एक person है ठीक है जिसे कहते हाईर वेंडर यह आप हाईर पर्चेस chapter में पढ़ते हैं लेकिन हाला कि इसे I think हटा दिया गए आपके syllabus से देखेंगे ठीक है तो मैं यहाँ पे example दे रहा हूँ और purchaser होता है ठीक है यह vendor और purchaser दो person है vendor क्या करता है अपनी asset को sale करता है on higher purchase system higher purchase system में क्या होता है कि अपनी asset जो है higher purchaser को दे दी जाती है वो उसे use करता है ठीक है और साथ ही साथ उसका installment जो बनता है वो pay किया जाता है higher vendor को ठीक है मतलब कि time to time installment basis पे इसका payment होता है for example 5 lakh की asset है तो 5 lakh रुपे installment में इसे higher vendor को pay किया जाएगा for example 1 lakh 1 lakh 1 lakh 1 lakh इस तरीके से ठीक है तो यहाँ पे अगर हम देखे तो higher purchase case में क्या होता है asset तो already यहाँ पे चली गई किस के पास में asset यहाँ पे चली गई higher purchaser के पास में ठीक है अब मुझे बताईएगा बड़े द्यान से समझ के student कहेंगे कि sir higher vendor की मानी जानी चाहिए क्योंकि अभी तक पूरा payment नहीं मिला है installment पे यह payment कर रहा है तो जहां तक पूरा installment पे ना हो जाए तब asset को किस की मानी जाएगी sir as per तो हम legally देखे तो sir books of account में तो इनका ही नाम होगा सीधी सी बात है अभी तक asset इनकी हुई कहा है वो तो installment पे गर रहे है तो आपने कहा है legally अगर देखा जाए legally अगर देखा जाए तो तो फिर यहां पे vendor की ही asset है ठीक है और in reality देखा जाए reality में देखे तो कही ना कहीं आप देखे है कि purchaser यह asset को कुँ यूज कर रहा है, कहीं न कहीं इसका purchase करने का मकसद है इसलिए तो यह installment पे कर रहा है तो reality देखा जाए तो ultimately क्या होने वाला है ultimately यह purchaser की ही asset होने वाली है, in future मान लेते है ठीक है अभी installment क्यों पे กर रहा है क्योंकि future में यह asset किसकी होज़े purchaser की इसलिए तो purchaser installment pay कर रहा है तो कहीं न कहीं यहाँ पर reality यह कहती है कि sir purchaser का होना चाहिए और legality यह कहती है कि sir vendor का ही है obviously क्योंकि अभी तक last installment pay नहीं हुआ है तो यहाँ पर क्या कहता है substance over form यह कहता है कि sir यह reality देखी जाएगी जब benefit की बात आएगी for example हम depreciation की बात करेंगे तो sir depreciation क्या होता है एक तरीके से हमारा क्या होता है sir एक non case item है जो हम यहाँ पर अपने profit को कम करने में use करते है यह depreciation help करता है कि हम tax को कम करें tax कम pay करना पड़ता है depreciation के खारण तो यह benefit किसको दिया जाएगा depreciation कोन ले पाएगा तो यहाँ पे कहता है substance over form मतलब कि यहाँ पे वो लिया जाएगा जो real में reality में अपने owner है और reality में owner कोन है sir reality में owner जो है वो purchaser है तो depreciation कोन क्लेम करेगा sir purchaser वैसे लगता है कि sir vendor को ही लेना चाहिए लेकिन नहीं future में यहाँ पे देखा गया है कि sir purchaser का ही यह asset होने वाला है तो यहाँ पे substance over form का rule apply करा गया और कहता है कि sir purchaser depreciation को जो है claim करेगा ठीक है purchaser depreciation को claim करेगा तो यह है आपका substance over form का पूरे का पूरा point इसके बाद materiality देखे materiality enterprise के इसाब से different different हो सकती है for example कोई enterprise छोटी से enterprise है उसके लिए 1000 रुपे भी बहुत ज़्यादा material है ठीक है मान लीजे enterprise में 1000 रुपे खो गए तो यह खो गए 1000 रुपे इसके लिए बहुत ज़्यादा material है इसका यहाँ पे calculation करना पड़ेगा इसको यहाँ पे बताना पड़ेगा ठीक है यह important इनके लिए है for example एक दूसरी enterprise है जिनका करोडों में वियोवार होता है ठीक है transaction करोडों में है ठीक है और उनके enterprise में 1000 रुपेस खो गए तो इनके लिए इतना ज़्यादा material नहीं है ठीक है तो यहाँ पे materiality जो है वो enterprise के इसाब से change हो सकती है तो यहाँ पे एक example भी दे रखा है कि एक company है इन्हें disclose करना पड़ेगा should disclose company should disclose by way of not additional information regarding any item of income or expenditure which is exceed 1% मतलब कि अगर for example कोई loss हुआ है कोई यहाँ पे expense हुआ है जो एक percent of revenue ठीक है यह company की own policy होती है company को यहाँ पे खुच से decide करना होता है कि कितनी हमारी materiality रहेगी जैसे कि मैंने यहाँ पे example दिया कि company ने 1000 रुपे को अपनी materiality मान के चला है वो company wise different different होता है तो यहाँ पे यह company ने क्या decide किया है सर 1% हमारी materiality रहेगी कि 1% of revenue से exceed कर जाता है तो हमारी लिए material है और उसे हम क्या करेंगे सर disclose करेंगे अगर materiality चीज है तो उसे disclose करना composer है ठीक है तो company ने क्या किया है सर यहाँ पे disclosure देखा वो disclose करना पड़ेगा अगर 1% से exceed करती है यह 1% कहां से है सर यह अपनी own assumption होती है company की ठीक है question wise question आपको यहाँ पे बताएगा ठीक है यहाँ पे इससे related कोई दिकत नहीं है अगर इस पे question पूछेगा तो बताएगा कि सर company की materiality 2% है आप बताएगा कि यहाँ पे फिर आपको कुछ आकड़े देगा ठीक है और calculation आपको करनी होती है अगर 2% से exceed करेगा तो उसे हमें disclose करना है 2% से कम है तो disclose करने की ज़रूरत नहीं है ठीक है यह आपका materiality का concept इसके बाद next point पे आजाईए next point पे आजाईए accounting policy disclosure of accounting policy changes कहता है कि अगर आप change कर रहा है accounting policy मैंने example दिया था कि सर वेटेर से आप फीफो में जाते तो change in accounting policy ठीक है तो यहाँ पे तो सर मैंने आपको पहला ही बता दिया कि अगर accounting policy में change करते तो compulsory compulsory disclose करना पड़ेगा compulsory disclose करना पड़ेगा यह मैंने कहा था सर हाँ जी कहा था सर इससे related all ज्यादा detail पड़ते है यहाँ से detail में क्या चीज़ है सर detail में यह चीज़ कहता है कि अगर accounting policy change करिये material in current period मतलब कि वो changes हो रहा है मान लीजे आप फीफो में थे waited में आ गए फीफो में थे waited में आ गए अब यहाँ पे समझे फीफो में थे और waited में आ गए फीफो से जो valuation कर रहे थे उसका valuation for example 60,000 आ रहा था stock का valuation waited में जाने से इसका valuation हो गया 70,000 changes आया सर हाँ जी changes कितना है सर 10,000 का change आया यह 10,000 के change को आपको so करना पड़ेगा मतलब कि disclose करना पड़ेगा अगर proper word यूज करे तो disclose ठीक है तो यहाँ पे कहता है कि जो changes हो material है ठीक है for example यहाँ पी यह तो material है सिधी सी बात है 10,000 रूपे changes हो रहे हैं material है लेकिन for example फीफो से waited में गए फीफो से आपका आ रहा था answer 60,000 ठीक है waited में जाने से आपका answer आया 60,000 रूपे तो यहाँ पे changes कितना है सर 1 रूपे का अब यह क्या material है answer इसनों यह material नहीं है ठीक है तो यहाँ पे कहता है कि अगर यह material है यह यहाँ पे material था अगर material है तो आपको इसे disclose करना पड़ेगा अब याद रहे सर इस पे बहुत ज्यादा practical question पूछा जाता है क्याता है कि amount ascertainable है तो amount आपको disclose करना है अगर amount ascertainable नहीं है तो आपको fact disclose करना है always ज्यान रखे जैसे कि मैंने इस example में आपको दिया कि सर weighted average में गए तो हमें यहाँ पे changes पता चल गया केतना है changes changes यहाँ पे कितना है changes 60 से 70 हुआ 10,000 का change है amount ascertainable है तो आपको disclosure में कहिना है कि सर 10,000 का changes हुआ है लेकिन अगर amount पता नहीं चल पा रहा है हमें कुछ ऐसा complication आगा है कि amount पता नहीं चल पा रहा है तो भी याद रखिये कि सर amount पता नहीं चल रहा है तो भी disclosure तो देना ही पड़ेगा सिर्फ fact बता दीजिए कि हम FIFO से weighted में गए है लेकिन amount हमें नहीं पता fact तो बताना ही पड़ेगा compulsory compulsory ठीक है अगर material changes है तो लेकिन कहता है कि अगर material नहीं है तो फिर आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं है तो आप यहाँ पे ध्यान रखे इसका disclosure की ज़रुवत नहीं है अगर material चीज नहीं है changes material नहीं है अगर यहाँ पे देखे material changes नहीं है तो फिर इसको disclose करने की जरूरत नहीं है लेकिन always ज्यान रखिए कि अगर ये fact अगर आप ये जो changes है वो अभी material नहीं है लेकिन future में future में future में अगर वो material बनने वाला है वो आज आपको लग रहा है enterprise को लग रहा है कि आज तो इसकी materiality नहीं है एक रूपे की लेकिन future में हमें इसी चीज़ की materiality हो सकती है तो आप आज ही उसका fact disclose करेंगे आप आज ही उसका fact disclose करेंगे बहुत ज़्यादा important ये इस पर practical question आता है फिर से एक बार revision करवा देता हूँ देखें कहता है कि सबसे पहला तो क्या accounting policy आपने change करी answer is yes तो simply ये देखें कि क्या वो material था या फिर material नहीं था तो सबसे पहले material के बात करें तो अगर वो material था तो आपको compulsory disclose करना पड़ेगा अब disclosure में दो तरीका हो सकता है या तो आपको amount changes जो हुआ है उसकी amount पता है तो आप amount disclose कर देंगे लेकिन amount नहीं पता है तो उसका fact disclose करना पड़ेगा question पूचा जाता है question ये पूचा जाता है कि sir हमारे पास में हमने accounting policy को change किया effect तो material थी लेकिन amount हमें नहीं पता है तो disclose करने की जरूरत नहीं है न ऐसा पूछते तो answer is disclose करना पड़ेगा compulsory क्योंकि amount नहीं पता है तो fact बताना पड़ेगा लेकिन disclose तो करना ही पड़ेगा तो फिर आपको आज ही उसका fact दिखाना पड़ेगा ठीक है यह बहुत ज्यादा important practical question है आपके पास में आपके module में भी है तो मैं दिखाऊंगा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आज यह अब इस पर illustration है हमारे पास में illustration देखते हैं illustration 1 कहता है आपके पास illustration 1 क्या कहता है एक मिनिट ज़रा हाँ illustration 1 क्या कहता है वह देखें illustration 1 कहता है कि in the books of MS प्रसांत limited प्रसांत limited करके कोई company है और इनकी books में closing inventory जो है इस बुक्स में जो closing inventory जो है वह 31st March 2002 कह सकते है 22 कह सकते है ठीक है कोई भी मान लीजे 31st March को यहाँ पर जो closing inventory वह दीख रही है 1,63,000 की FIFO method के इसाब से मतलब की company जो है FIFO method यूज कर रही है और FIFO method के इसाब से इनका closing inventory का valuation जो है कितना बन रहा है 1,63,000 इतना हमें समझ में आया ठीक है अब आगे कहता है कि company decide to change from FIFO method to weighted average method हमने पाड़ा था सरी theory आज करिए जल्दी से theory आज करेंगे सर वैसे तो accounting policy को change नहीं किया जा सकता लेकिन तीन ऐसे case ते accounting standard कहता है तो हमें change करना पड़ेगा low कहता है तो हमें change करना पड़ेगा और तीसरा हमें लगता है कि presentation और जाता बैतर हो सकती है ठीक है तो हम यहाँ पर accounting policy को change करेंगे अब यहाँ पर question यह practical practical question में क्या होता है कि direct आपको बता दिया जाता है कि हमने change कर दिया है तो हमें assume करके चलते कि वो तीन चीज़ आपने follow कर दी है ठीक है चलिए इसके बाद कहता है कि इन लोगों ने क्या किया है decide कि FIFO से हम weighted में चले जाएंगे और weighted में जाने से कहता है कि व net reasonable value वही ठीक है तो nrv कितनी है 195,000 ठीक है अब क्याता है कि क्या disclosure करिए क्या disclosure required है changes इनको record करना answer is मैंने already कहा था कि सर अगर आप जो है accounting policy को change करते हैं तो कमपल सरी उसका disclosure देना ही पड़ेगा अभी अभी हमने पड़ा ठीक है आच्छा तो यहाँ पे disclosure तो देना पड़ेग तो सबसे पहले देखिए हमें simply compare करना है FIFO method के हिसाब से इसका amount कितना था सर FIFO के हिसाब से इसका amount था 163,000 163,000 अब यही amount जो है यही amount जो है वो मुझे बताईए weighted के हिसाब से कितना हुआ weighted के हिसाब से कितना हो गया सर weighted के हिसाब से दो amount given है दोनों मैंसे कौन सा लेना है अभी अभी मैंने बताया सर कि जब हम valuation की बात करते हैं inventory की तो वहाँ पे दो चीज़ होती है एक nrv होती है जिसे हम realizable value भी कहते है और एक होता है cost ठीक है जब भी दो चीज़ हो तो हमें क्य है रूल क्या कहता है सर रूल जो है वो कहता है दोनों में से lower लेना है ठीक है अब यहाँ पर देखिए तो nrv कितनी है सर nrv जो है 195,000 है और आपके पास में cost 147,000 है दोनों में से lower क्या है वही मान लिया जाएगा 147,000 इसकी valuation मान ली जाएगी अब यहाँ पर ध्यान से दे अगया क्योंकि फीफो में से weighted में गए अभीफो में से weighted में जाने से कितना changes आया अगर आप यहां पर minus करें 163,000 minus 147,000 तो changes आपका 16,000 का आ रहा है standard का लिख रहे हैं तो सबसे पहले आप उसको accounting standard के बारे में सबसे पहले प्रोविजेन के लिखेंगे प्रोविजिंदS सबसे प्रोविजेन के सर क्या लिखना है वह है その WHOEHE यही चीज्श में लिखना है कि आनी कि मैं। छेंज करे går dá lying material है तो आपको यहाँ पे उसका disclosure करना पढ़ेगा disclosure कैसे करेंगे sir तो disclosure में अगर amount पता है जो change हो रही है जैसे कि इस example में हमाँ पता है कितना change हो रहा है sir 16,000 ठीक है तो 16,000 क्या करेंगे sir disclose कर देंगे लेकिन ऐसा भी कोई कारण हो सकता है कि हमें amount पता ही नहीं है अगर amount नहीं पता है तो हमें क्या करना पड़ेगा fact को disclose कर देना है बस लेकिन disclose करना है ठीक है तो यह चीज़ आप sentence में लिखके आएंगे यहाँ पे जरूरी नहीं है कि यही चीज़ हमें exit copy paste करना answer is no हमें हमारे तरीके से लिखके आने जो हम यहाँ पे पड़ चुके हैं बस वही चीज़ लिखके आने और फिर यह rule भी लिखके आएंगे फिर lower of NRV और cost फिर यह कैसे आएगा 147,000 और 147,000 को compare करेंगे 163,000 से और यहाँ पे difference कितना निकल के आए 16,000 तो यह सारी चीज़ आप sentence में लिखके आएंगे यहाँ पे लिखा है नहीं लिखा है वो छोड़ दीजे हम इसे sentence में लिखके आएंगे ठीक है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा गया है अच्छा सर यहाँ पे कुछ student को इतना concept clear ना हो कि यहाँ पे कहता है कि सर प्रॉफिट रिडियूस हो गया प्रॉफिट कैसे रिडियूस हो गया तो इससे related में आपको चीज़ बता दू कि जैसे कि आप समझे कि इससे related यहाँ पे मैं example वही लेता हूँ कि यहाँ पे जो है inventory inventory मान लीजे 100 रुपे की है ठीक है inventory 100 रुपे की हमारी है अब इसकी value कम होके मान लीजे हो गई 90 इसकी value 90 हो गई ठीक है इसकी value 90 हो गई अब हमने खर्चा कितना किया 100 रुपे का लेकिन market में अब कितने में बिख सकती है सर इसकी value हो गई 90 मतलब की 90 रुपीज में बिख सकती है ultimately आप देखिए कि inventory का valuation अगर कम हो जाता है decrease हो जाता है हो जाता है तो इसका मतलब क्या हुआ सर लोस हो रहा है लोस का मतलब हम दूसरी language में क्या लिख सकते है सर प्रॉफित हमारा कम हो चुका है profit जो है वो क्या हो गए सर कम हो गया ठीक है तो यहां पर वही चीज़ कहना चाहता है कि अगर हमारा cost आप देखिए पहले 163,000 थी ज 47,000 हो गया कही न कही profit में reduction है ठीक है तो profit में अगर reduction है तो simply हम यहां पर लिखे आएंगे कि change in policy के कारण reduce हो चुका है हमारा profit कितने से 16,000 से अगर ज्यादा याद न रखें तो सिर्फ इतना याद रखें कि आप policy change कर रहें तो amount को आप देखें पहले करना है और ज्यान रहें पहले जितना था उससे अगर हम आज कम हो चुका है decrease हो चुका है तो profit भी decrease हुआ होगा तो आप यहां पर लिखे आएंगे सब profit reduce हुआ है अगर आप economics के language में बोले तो सीधा relation है अगर यहां पर cost decrease हो रही है आपको यहां पर amount decrease दिख रहा है तो आप सिंपली लिखे आएंगे profit decrease हो रहा है और अगर amount increase दिख रहा है तो profit increase हो रहा है यह लिखे आएंगे ठीक है बहुत ज्यादा simple इसके बाद illustration number two पर आईए illustration number two कहता है कि जगतनात limited कर के कोई कंपनी है ठीक है और यहां पर कहता है कि offer करते है document to its member member को यहां पर कोई document offer किये गए क्या है offer कहता है कि it is a project surplus of 40 crore मतलब कि कुछ offer करा है जगतनात limited ने अपने members को जहां पर कहता है कि अगर यह project को हम apply करते है तो 40 crore rupees का surplus मिलेगा profit मिलेगा इस project पर ठीक है कहता है कि the draft result for the year कहता है कि prepare high for hitherto hitherto accounting policy आता है hitherto का मतलब होता है कि old ठीक है old policy ठीक है तो hitherto accounting policy आपको यहां पे कहाए गए उसके हिसाब से अगर हम यहां पे देखे तो director का कहना है कि 40,000 का surplus तो नहीं हो पाया लेकिन उपर से 10 crore का deficit हो गया मतलब कि क्या हुआ यह ultimately क्या कहना चाता है सर एक जगतनात limited करके company है यह limited company ने क्या करा board of director ने यहां पे mainly तो वही decision ले थे तो board of director ने कहा अपने members को कि सर यहां पे एक project है 40 करोर रूपिस का इसमें surplus हो सकता है उसे हमने investment करना है ताकि हम 40 करोर का surplus कमा पाए अब यहां पे investment हो गया सब कुछ हो गया इसके बाद last में year ended पे हमें पता चला कि सर यहां पे 40 करोर का तो surplus होने से रहा लेकिन 10 करोड का ठीक है 10 करोड रूपिस का loss हो गया deficit हो गया तो यह तो उल्टा हो गया सब कुछ ठीक है उल्टा फूल्टा अब यहां पे कहता है कि आपको consultant नियुक्त किया गया है और आप बताए इनको किजिए यह इन से related कुछ information यहां पे दो दे रहे हैं तो उसे आप देखिए और फिर बताए क्या 10 करोड का सही में loss हुआ है या फिर नहीं ठीक है तो आईए हम देख लेते कहता है कि value year ended पे inventory की कहता है कि वह है 50 करोड 50 करोड जबकि instant of hitherto method of the valuation of inventory at prime cost 30 करोड तो यहां ही तो method of the valuation of the inventory at prime cost 30 करोड ठीक है कहता है कि 30 करोड के इसाब से लेकिन हसल में इसकी value कितनी है 50 करोड की तो कहीं ना कई 20 करोड कम दिखाया गया है ठीक है old यह method है जो आप follow कर रहा है company follow कर रहे है जगतना उसके इसाब से उन लोगों ने कितना दिखाया 30 करोड दिखाना कितना था 50 करोड की value ज्यादा है inventory की अब मैंने अभी अभी बताया सर value अगर आपकी increase हो रही है इसका मतलब profit increase हो रहा है और value कम हो रही है इसका मतलब decrease हो रहा है यहाँ पर क्या हो रहा है सर यहाँ पर 30 करोड से inventory की value 50 करोड हो गई है तो 50 करोड होगे मतलब की 20 करोड का profit हो चुका ठीक है तो 20 करोड प्लस हो चुक है प्लस मतलब की profit दिखा रहा हूँ आप यहां पे side में लिख रहे हैं इसके बाद कहता है second point provide form permanent dimension in the value of investment which has taken place over the past five year the amount of provision being 10 करोड रूपिस as a chief accountant of the company you are asked by managing director to draft the notes on account for the inclusion in annual report 2001 कह सकते है 11 12 कह सकते है 21 22 कह सकते है आप जो जो मर ली ठीक है अब सबसे पहले तो देखिए सबसे पहले आप यहां पे accounting standard का reference लिख के आएंगे सबसे पहले यही आपका rule होना चाहिए कि आप accounting standard के बारे में आप बताईए sir accounting standard के बारे में क्या चीज़ बतानी है वही सारी चीज़ लिख दो ठीक है short short में आप पूरे sentence बना के लिख दीजे कि भई material है तो उसका disclose करना पड़ेगा accounting assumption तीन तरीके कि यह ऐसी चीज़ है अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहा है न सब चीज़ लिख के आ जाएं ठीक है बस आपको यह समझ में आना चाहिए कि यह AS1 का question है यह सीधी स करोड़ का आपको profit हो गया ठीक है और दूसरा कहता था कि हमारे investment जो है investment जो है आपके पास में उसकी वैल्यू permanent decline हो गए dimension का मतलब होता है decline हो जाना investment की value जो है वो आपकी decline हो जोगी है कितना sir provision बनाना पड़ा 10 करोड का ठीक है अब सीधी से बात है हमें कोई future में loss होने वाला है तो हम क्या करता है provision बनाते है 10 करोड की provision बनाई 10 करोड का provision बनाना मतलब sir profit कम करना loss होने वाला है अगर bandit for example हमारे होने वाला होता है तो हम क्या बनाते है sir provision बनाना इसका मतलब क्या sir profit को कम करना ठीक है तो यहां पर profit कम हो रहा है तो ultimately अगर मैं देखू तो 20,000 का profit और 10,000 का loss हो रहा है sorry 20 करोड का profit और 10 करोड का loss ultimately 10 करोड का profit आपके पास में बच रहा है 10 करोड का प्रॉफिट आपके पास में बच रहा है है तो कहीं न ये जो बोर्डव का कहाना था कि 10 कर चाइन हो रहा यह तो गलत हो गया क्योंकि यहां पर हम देख पा रहे हैं कि रेंक करोड का मांज तैन और second चीज आपके पास में कहता है कि 10 करोर का Decreusement देखने को मिला है Ultimately आपके पास में amount कितना बन जाता है सर provision so made has reduced the profit disclosure 10 करोर कि provision बनाने से 10 करोर decreuse decreuse हुआ है ठीक है इसका मतलब हुआ कि सर वैसे तो 20 करोर का profit था वैसे तो 20 करोर का profit था investment के inventory के इसाब से लेकिन हुआ कि 10 करोर क्यों कम करना पड़ा क्योंकि हमारे पास में क्या हुआ है हमारे पास में bad debt हो गया investment में ठीक है इसकी वज़े से हमारे पास में provision बनानी पड़ी और provision बनाने का कारण अब profit हो गया 10 करोर ठीक है तो यह सारी की सारी चीज़े sentence में लिखे आते बस कि वैसे तो 20 करोर का profit था लेकिन 10 करोर हमारा नुक्सान हुआ वह हमें provision का यहां से minus करना पड़ा और बचा 10 करोर ठीक है तो वह चीज़े आप यहां पे लिखे आते हैं बहुरती ज्यादा simple सा question ठीक है इसके बाद illustration number 3 illustration number 3 कहता है कि XYZ lump company करके है engage in the business of financial service and कहता है is undergoing tight liquidation position मतलब कि इनकी full tight liquidation position मतलब कि कहीं न कहीं कंपनी बंद हो जाने वाली है ठीक है company बंद होने की कगार पर है कहते हैं कि आपके पास में जो assets of the company है वो block हो चुकी है मतलब कि यह सारी चीज़े block हो चुकी है सारी चीजों पर जो है वो क्या कहता है charge create हो चुका है ठीक है अब company के पास कुछ भी नहीं बचा इन लोगों ने क्या करा रहा यहां पे court में application देती है कि हम यहां पे क्या होने वाले सर court में application मिल चुकी है कि यहां पर simply यह खतम होने वाली ठीक है कहता है XYZ has accept intercorporate deposit ICDS ठीक है यह कोई deposit का नाम है आपको दे रखा है कि XYZ Limited ने कोई deposit accept करें कहता है there were claim at various rate of interest interest rate यहां पर claim किया जा रहा है किसके दारा सर from lender from due to ICD to the date of repayment यहां पर deposit ले रखे तो उस पर interest claim किया जा रहा है सामने वाले के द्वारा तो company interest pay करने वाली है तो कहता है company has provide interest as per the term of contract till the due date मतलब कि company जो है वो interest pay कर रही है full tight liquidation है फिर भी interest pay कर रही है बहुत बढ़िया है तो यहां पर pay कर रही है ठीक है कहता है कि a not for non provision of the interest on the due date to date of repayment was affected in the financial statement on account of uncertainties existing regarding the determination of the account and in the absence of any specific legal obligation at the present as per the term of contract and the company considered debt these claims are in the nature of claim against the company not acknowledged as a debt company का यह कहना है कि sir यहां पर हम कोई भी किसी भी तरीकी की provision नहीं बनाएंगे ठीक है क्यों क्यों क्योंकि यहां पर कहता है कि company कहती है कि हमारे यहां पर सीधी सी बात है हम यहां पर तो liquidate होने वाले है तो हम यहां पर depth क्यूं लिखे सीधी सी बात है अगर यह deposit आपने accept करा है यह deposit accept करा है तो एक तरीके से depth है आपको interest पे करना पड़ेगा तो company कह रही कि हम यहाँ पे नहीं depth वगेरा लिखेंगे नहीं कोई provision वगेरा बनाएंगे कुछ भी नहीं करेंगे तो पूछा गया है company से क्यूं तो company का कहना है कि हम तो liquidate होने वाले हैं तो यह सारी चीज़े लिखने से क्या फाइदा तो यहाँ से आपको पूछा जा रहा है आपको पूछा जा रहा है कि state whether treatment done by the company क्या यह correct है या फिर नहीं company ने क्या किया है company ने यहाँ पे disclose कर दिया है सिर्फ वोसी कहां पे way of not in the account instant of making provision in the statement of profit and loss ठीक है इसका यहाँ पे provision बनाने की जगह इन लोगों ने सिर्फ वोसी लास्ट में एक note लिख दी ठीक है कि यहाँ पे हमने कोई debt ले रखा है और यह चीज़ है हमारे पास में तो यहाँ पे दिक्कत वाली बात हो सकती है क्या कि हमने policy के बारे में पढ़ा था तीन चीज़े पढ़ी थी सर एक सो सबसे पहले prudence पढ़ा दूसरा हमने substance ओर फों ठीक है हमने वहाँ पे higher purchase का example दिया और तीसरा हमने accrual basis पे भी पढ़ा था ठीक है एक बार मैं आपको यहाँ पे वापस से बता दू अक्रूल basis हमारा कहां गया सर तीन एजम्शन थी going current से related ठीक है यह चीज़ तीन हमने fundamental एजम्शन पढ़ी थी going current consistency और अक्रूल और अपनी जो यहाँ पर पॉलिस है पॉलिस से related पॉलिसी से related तीन चीज़े पढ़ी थी substance or form, materiality और तीसरी चीज़ थी prudence ठीक है यह तीन चीज़े पढ़ी थी और यह total 6 point हो जाते यह 6 point पढ़ने से हमें क्या पता चलता है सर हमें 6 point पता चलता है 6 points basically accrual basis और prudence के हिसाप से हमें यह पता चलता है कि अगर कोई loss होने वाला है तो उसकी compulsory provision बनाने पढ़ती आप कौन सी situation में यह फर्क नहीं पढ़ता क्या company चल रही answer is yes company तो अभी तो चल रही है तो चल रही है तो provision बनानी पढ़ेगी ठीक है तो यहाँ पे यही आपका main point रहता है कि आपको यहाँ पे कहता है कि हाला कि accrual basis यह कहता है कि कोई loss होने वाला है तो आपको यहाँ पर provision बना deciding the interest amount for the due date to the date of repayment is incorrect, correct नहीं है और क्यों correct नहीं है क्या correct होना चाहिए था तो correct यहाँ पे लिखा है कि company को यहाँ पे इसे provide करना पड़ेगा liability की तरह ठीक है मतलब कि इसे treat करना पड़ेगा liability की तरह इसे consider करना पड़ेगा ठीक है तो यही चीज़ आपके पास में आ जाती है तो insert यहाँ पे क्या कहता था सर यहाँ पे insert यह कहता था कि जो amount आपने pay नहीं करी मतलब कि आपकी liability बनी है उसके लिए कंपल सरी आपको provision बनानी थी लेकिन company ने क्या क्या provision नहीं बनाई सिर्फ और सिप not लिख दिया कि हमारी यह liability है तो क्या यह सही answer is no यहाँ पे लिख आएंगे अपनी language में लिख आएंगे चलेगा ठीक है इसके बाद यहाँ पर practical question पर आ जाएंगे practical question में यहाँ पर important यह question कहता है practical में कहता है कि आपके पास में true and false आपको दिखाना है सबसे पहला यहाँ पर कहता है कि certain fundamental accounting assumption है जो underline की गए the preparation and presentation of the financial statement ठीक है certain fundamental accounting assumption ठीक है जो underline की गए underline का मतलब होता है यहाँ पे कहता है कि हमने follow कर रहा है ठीक है accounting standard जो accounting assumption उसे आम follow कर रहे है कहता है they are usually specifically stated word क्या लिखा specifically stated मतलब कि बताना पड़ेगा because because their acceptance यहाँ पे कहता है कि accounting policy or accounting fundamental accounting assumption से उसे enterprise follow कर रही है और कहता है कि उसे हमें disclose करना पड़ेगा because हम इसे follow कर रहे हैं तो क्या यह answer सही है answer is no मैंने आपको already 2-3 बार बताया कि सर अगर आप accounting assumption को follow कर रहे तो अपतो यह assumption ही था ना तो फिर disclosure देने की कोई जरूरत ही है नहीं है तो यह क्या है sir यह गलत है यह आपका गलत है slaughter पडूश्य क्यों कि अगर आप follow कर रहे हैं तो तो डिसक्लौजर की jogo की जरूरत ही नहीं होती थी कह अगर फोलो नहीं करते हैं in presentation and preparation of finance statement कहता यह उल्टा कर दिया, फिर भी गलत ही है, फिर भी गलत ही है, फिर भी गलत ही है, क्योंकि अगर आप accounting assumption को फोलो नहीं करते हैं तो compulsory disclose देना पड़ेगा जो कि यह गलत कहा रहा है इसके बाद कहता है all significant accounting policy adopt in the preparation and presentation of financial statements should form a part of financial statement answer is yes सारी accounting policy जो आप फोलो करते हैं ठीक है उससे related जितनी भी चीज़े हैं क्या वो financial statement का part होगा answer is yes financial statement को true and fair view देने के लिए तो accounting policy हम adopt करते हैं ठीक है तो यहां पर यह चीज़ आपके पास में correct है yes true ठीक है always generate true and false आपको पूछे जाएंगे तो आपको reason लिख के आने हैं इस तरीके से ठीक है तो reason को अच्छे से एक बार read करिएगा आपको reason अपनी language में लिख के नहीं है तो यह third हो गया इसके बाद fourth क्या कहता है कि कहता है कि any changes which are material impact material है ठीक है changes किया है और changes जो है वो material हुआ है ठीक है तो कहता है where the amount by which any item in the financial statement is affected by such changes is not ascertainable मतलब कि amount ascertainable नहीं है तो कहता है कि इसको fact जो है वो नहीं जरूरत है indicate करना बताए क्या यह सही है answer is no गलत है मैंने आपको बताया था कि सर अगर कोई material impact है material changes है और वो हो रहा है तो आपको simply क्या करना है आपको simply यह देखना है कि क्या amount ascertainable है अगर amount ascertainable है तो amount लिख दो लेकिन अगर amount न लिखना पड़ेगा लेकिन disclosure जरूरी है इसने क्या कहा sir fact लिखने की जरूरत नहीं है तो यह तो sentence क्या हो जाएगा sir sentence क्या हो जाएगा sir false क्योंकि fact तो आपको disclose करना ही है fact should be indicate fact को आपको indicate करना ही पड़ेगा ठीक है इसके बाद यह theory question है पूछा जाता है example यह से यह important है जो म को मैं करवाता हूँ एक मिनिट यह लिजे आपके सामने वह question है इस question को आप देखिए students यहां पे बहुत ज्यादा गलती करते हैं तो हम एक बार देख लेते कि कहता है कि कोई KK Limited है ठीक है KK Limited करके company है कहता है was making provision for non-moving stock non-moving stock का मतलब है कि जो बिकती नहीं है अभी हमारे प living accrual for the last 12 months up to 31st month 2021 मतलब कि last 12 months से यह non-moving stock पड़ा हुआ है मतलब कि 12 महीने हो गए यह बीक ही नहीं रहा है तो company कहता है कि company now want to make provision based on technical evaluation मतलब कि इसकी provision बनाने के लिए यहां पे company कोई नई ट्रिक लेके आई है और नई ट्रिक के हिसाप से वो कहता है कि total value of stock जो है वो 120 लेक रुपिस का है कहता है provision required जो है technical evaluation के हिसाप से 3 लेक है ठीक है और provision required based on 12 months no issue कहता है fall लेक है मतलब कि वैसे तो आपका अगर आप देखा जाए तो provision कितनी required है fall लेकिन company ने कोई नई technique अ यहाँ पर कहता है कि यह change in accounting policy है और change in accounting policy है does this amount to be change in accounting policy और can the company change the method of accounting accounting क्या company नहीं यहाँ पे changes करें तो answer is no देखिए provision बनाना कम पजरी है provision कितनी बनानी है वो आपके उपर है ठीक है provision यहाँ पर आपको लग रहा है वो company के ऊपर है company की जैसे capacity company को लग रहा है कि 4 करोड के नुक्षान होने वाला है लेकिन हम 3 करोड की बनाना चाहते तो वो company के ऊपर है और company अपने तरीके से कोई भी टेक्निक यूज़ कर सकती है ठीक है तो यहाँ पर multiple student यहाँ पर बहुत ठीक है यह accounting policy में कोई change नहीं है क्योंकि provision में कोई changes करना provision बनाने में हमें कोई amount में changes करना it is not आपके पास में accounting policy change in accounting policy नहीं है FIFO से LIFO में जाना यह changing accounting policy मतलब कि ऐसी चीज ऐसी policy जो आपके accounts को effect करती है ठीक है तो वो चीज़ है accounting policy तो यहाँ पर याद रखेगा कि सर अगर हम provision की technical evaluation करते हैं और उसमें कोई changes करते हैं और इससे related हम यहाँ पर provision कम ज्यादा बना रहे है तो वो change in accounting policy नहीं है ठीक है वो change in accounting policy नहीं है तो यहाँ पर कहता है कि non moving inventory जो हम 4 से 3 पर जा रहे है मतलब कि 4 लाग की करनी चाहिए थी provision लेकिन हमने क्या कर रहा है सब 3 लाग की it is not a material ठीक है क्योंकि वह changes in accounting policy है ही नहीं ठीक है तो 1 lakh रुपीज जो है आपको यहाँ पर जो दीख रहा है difference तो आपके सामने simply why यहाँ पर क्या कहता है कि whose accounting policy में change है आका अंसर इस नो यह accounting policy में कोई change नहीं है यह accounting policy का change नहीं तो पहले का answer nio उसके बाद कहता है कि can the company change the method of accounting तो यहाँ पर accounting policy में आपने चेंज नहीं करा है कोई दिकत वाली बात नहीं behavior right आपने simply one lakh और एकम हैं आपका चाहिए यहां पर इतना इतना डिस्क्रोस देना पड़ेगा कि हमने जो है यहापे क्या करा है सर technical evaluation करा है और एक लाग रूपे का profit हमारा increase हो रहा है इस से बस इतना लिखे आने का यह changes in accounting policy तो नहीं है ठीक है यह आपका question था जो कि पूछा जा सकता है इसलिए मैंने इसी के साथ आपको यहापे करवा दिया है तो पूरे का पूरा AS1 जो है वो मेरे भी आप यह complete हो जाता है आपको simply इतने ही question होते इससे ज्यादा question जो है different type के नहीं पूछे जाते simply concept आपको पता है इससे related काफी सारे हमने question कर लिए बस AS1 में it is more than sufficient I think ठीक है अब RTP MTP question देख सकते हैं mostly same question आपको देखने को मिलेंगे ऐसे ठीक है लेकिन RTP MTP जरूर करिएगा okay चलिए